जैसे जैसे मोसम बदलता है तो मोसम के नुसार फल और सबजिया आने लगती है कभी गोभी का सिजान आता है तो कभी गाजर का इस तरह की सबजियों को मोसमी सबजिया यानि की सीजनल वेजिटेबल्स कहा जाता है ऐसे ही जब गरी में आती है तो कड़ी, खीरा, तर्बूज, खर्बूजे जैसे फल भी आते है जो हमें खाने में बहुत ही जादा अच्छे लगते है नमस्कार मेरा नाव हैंकुर और आप देखना सुरू कर चुके है हेल्दी पोड़का अच्छे एक भाद बताईए जब भी आप खीरे के बारे में सुनते है तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है बताईए मैं बताओं सलाद से भरी पलेट क्योंकि जब गर्मिया आती है खीरा, खकड़ी आपके खानपान का एक एहम हिस्सा बन जाती है गर्मियों में पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो यह फल या सबजिया आपके सरीर में पानी की कमी को आसानी से पूरा कर देते है तो आज हम बात करेंगे कि खीरा खाने से आपके सरीर को किस परकार की हेल्प बेनिफिट्स मिलते है पहला फाइदा हाइडरेट रखता है यानि कि गर्मी का सबसे बड़ा दुस्मन होता है डी हाइडरेशन यानि आपके सरीर में पानी की कमी हो जाना क्योंकि जल ही जीवन है और आपके सरीर में भी 70% से ज़्यादा पानी ही तो है तो जरा सोचिए अगर पानी की कमी हुई तो आपको कितना नुकसान हो सकता है खीरे में 90% से ज़्यादा पानी होता है आपको अंदर से हाइडरेट रखता है और लू जैसी घंबीर समस्याओं से भी आपको बचा के रखता है दूसरा फाइदा तो अचा को ठंड़क पहुचाता है यानि कूलिंग एफेक्ट देता है खीरे का ठंड़ा ताप मान तो अचा को ठंड़क पहुचाता है और जलन को कम करता है ठकान मिटाने के लिए आप खीरे की सलाइस को आँखों पर रख सकते है इससे बहुत ज़्या धा फाइधा मिलता है तीसरा फाइदा वजन घटाने में सायक होता है यानि आपका weight loss करता है खीरे में calorie बहुत कम होती है और fiber भर पूर मात्रा में होता है तो यह आपको लंबे समध तक पेट भरा हुआ मैसूस कराता है जिससे की आप कम खाते है और आपका वजन भी इससे कब्ज और पेट फूले की समझ्या दूर हो जाती है इसलिए खीरा जरूर खाईए पांचवा और अंतिम फाइदा आपकी इम्मुन्टी को बढ़ा के रखता है कैसे खीरे में विटामिन C और एंटी ऑक्सिडेंट होता है जो कि आपकी इम्मुन्टी के लिए बहुत ही करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ही जरूर करें थैंक यू